हेलो फ्रेंट्स चैनल पर आपका फिर से स्वागत है दोस्तों इस वीडियो के अंदर में आपन लिव, क्वाटर, LTC, NPS, RTF एंड मेडिकल पर डिसकस करने वाले हैं सभी पॉइंट्स को मैंने डिटेल में इसमें मैंने बताये आपको एक्चली दोस्तों होता है कि मैं सभी जो वीडियो से असमें आपको ये comment चीज़ें बताता हो तो ये repetition होती है और मैं पोरा डिटेल में इसको बता भी नहीं पाता हूँ इसलिए मैंने ये वीडियो बनाये हैं ताकि पूरा डीटेल में इस सारे topics cover हो चुके हैं और सारे points इसमें cover हो पाएं दोस्तों खासकर NPS के बारे में मैंने इसमें काफी डीटेल में बताया है काफी ऐसी चीजे हैं जो अभी तक आपने नहीं सुनी होगी NPS के बारे में जो भी new patient scheme है वो मैंने लास्ट में इसमें डाला आप जाक सबस्ते हैं कि जो academic त्यारी कर रहे है या competition की त्यारी कर रहे है उसके लिए आपको study leave मिल जाएगा लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है study leave के लिए आपको कुछ specified professional courses हैं जो कि fellowships हैं जो कि आपको मतलब उसी में आप कर सकते हैं और आपको department रहता उस department के लिए beneficial होना चीए जो भी आप concern जो भी आपकी leave sanctioning authority होती है वो decide करती है सबसे पहले इसमें आपको क्या करना होता है कि आपको application लिखके देना होता कि आपको कोई भी जो course है वो करना है उसका duration उसमें मतलब क्या क्या चीजी रहेंगी उस अब explain करके आपको competent authority को application लिखनी पड़ती है बाद में जो कि आपकी leave sanctioning authority हो decide करेगी सबसे पहले तो वो क्या देखेगी सबसे पहले यह देखेगी कि आपकी duty जो आप कर रहे हैं उसके absence से उस पे कुछ duty जो भी रहेगा वहाँ पे जो concern department है उसमें कुछ फरक तो नहीं पड़ रहा है अगर वैसा कुछ रह रहा होगा तो आपको वहीं पर मतलब मना कर दिया जाएगा कि नहीं हम आपको इसके लिए नहीं जाने दिये जा सकते क्योंकि आपके आपके जाने के वज़े से यहां पर duty सफर करेगी अगर ठीक ऐसा नहीं होता है तो फिर क्या रहेगा कि वो लोग यह चेक करेंगी कि जो आप कोर्स कर रहे हैं उससे कर लें आइसी डवी कर लें तो उससे आप कर सकते हैं लेकिन होता है कि डिपार्टेमंट आप यह देखते हैं कि अलड़ी मेरे पास में कॉमरिशियल बैग्रांड वाले बच्चे हैं उनसे सब काम निकल रहा और हमें एक्स्टा कुछ ऐसे की जूट नहीं है तो यह सब ची नहीं रहती है दोस्तों मालो कि आफ को कोई भी कोर्स के लिए इसमें मतलब म्लिगा की आपको कर सकते हो सकते हो ऊसमें तो उसके बाद मिया भूत drawer को यह भी वह सबसे पहले बात खை. बहुत कर प्यारा करक्या है कि ये मेरे और को कन्रा जाना है तो अगर आप कोर्स करने के बाद में तीन साल की सर्वीस नहीं दे पाते हैं और छोड़ देते हैं तो जितनी भी आपको पे अगर मिली थी उस समय प्रैस जो भी आपका जो लीव एड्जेस्मेंट है जो लीव दी गई है वो सारी adjustment होने के बाद में आपके जो भी पैसे अगर बंड रहे हैं तो वो उसमें कटोती हो जाती है तो दोस्तों लीव जो यह है आपका जो study leave है वो मतलब वैसे अगर practically देखे जाए तो थोड़ा मुश्किली रहता है लेकिन अगर आप department में अच्छे-खासी strength है और आप convince कर पाए आपकी leave sanctioning authority को तो आपको study leave मिल जाती है लेकिन आप हमेशा यह ध्यान रखेगा कि आपके जो regular academic subjects है प्लस जो आप competition त्यारी कर रहे हैं उसके लिए आपको कभी भी study leave नहीं मिलती है और दोस्तों CA और ICW से लिए एक चीज मैं भी बताना चाहता हूं कि जब डबले हो खासकर आप बनके आते हैं तो यह सब चीजे courses वगर करने के लिए रहते हैं तो काफी एक चीज माहिन अब यह भी आती है कि क्या आपमें आर्टिकल्शिप जोब करना पड़ता है तो कि अपना experience काउंट होता है कि डबले हो गरेगा या भी कोई भी government job कर रहे हैं आप तो क्या उसका अपन तब CA करें तो आर्टिकल्शिप के लिए अगरला से करना पड़ेगा अपना experience काउंट हो जाएगा तो इसके लिए मैं आपको बता दूँ कि आर्टिकल्शिप के लिए मतलब जो अपना experience है वो बिल्कुल काउंट नहीं होता है यह सिर्फ facilities दी गई है जो उन्हें को यह facilities दी गई है तो वह जब करते हैं courses इवन उनको कुछ exam वगरे में भी छूट दी गई है तो एंटायर सर्विस में आप 24 मन्स तक ले सकते हैं इवन आप जो दूसरी आपके पास में लीव अगर हैं वो भी इसमें इंक्लूड कर सकते हैं टोटल 28 मन्स ते उपर नहीं जानी चाहिए और दोस्तों इसमें किया कि आपको अलाउंस भी मिलता अगर आप अब जाते हैं तो इसे उसी के टाइम पर मिलते हैं लेकिन वकैशन के टाइम गया कि हुँ कर लाकर आपको वह को सेल்डूरी मिल रही है चैया कई कोर्टेस में स्टाइफेंड वगर मिलता है तो वो सेलरी में से आपके उसमें माइनस कर दिया जाता है लेकिन इसमें भी एक लिमिट है कि इतना भी ज्यादा उसमें से डिटेक्शन नहीं करना है कि आपकी हाफ पे लीव से भी कम हो जाए जैकि मालों कि आपकी सेलरी 50,000 लिए और आपके वहां पे स्ट्रीफेंड 30,000 मिल रहे हैं तो आपको 30,000 स्ट्रीफेंड उसमें से माइनस नहीं की हो जाएगा क्योंकि आपका 50% है वो 25,000 थो आपको मिलना है मतला 25,000 प्लस आपके जो वहां पे अलग से आपको 30,000 व को आपकी इसमें टोल सेलरी हो क्यों है L&D और HPL, HPL होता है हाफ पे लिव जो कि आपको 20 HPL मिलते है यह एडवांस में आपको एक जनवरी और एक जुलाई को 10 HPL मिल जाती है यह अपको 20 HPL मिलती है यह medical ground पे आप अगर इसको लेते हैं तो इस HPL को committed कहते है होता कि HPL में आ आपजब HPL अगर डाक्ला अप्लाई करते हैं विदाउट medical ground प्रश प्लाई करते है तब होता कि एक दिन की ही HPL करती है लेकिन आपको हाफ पे मिलती है कामटीड router में क्या होता बद दो हैं रिकिन अच्छ लिगति हैं लेकिन आपको ही apply करना रहता है कि request करना ही रहती है कि sir जो मेरी forthcoming HPL जो आगे जाके मैं gain करूँगा आगे years में जो मैं gain करूँगा वो मेरे को आप advance में दे दीजिए तो यह आपकी competent जो authority रहती है leave sanction authority वो decide करती है कि भी यह बंदा वापस आएगा क्या अगर वो आप उनको मतलब confidence में रहता है तो आपको वैसे नॉर्मली दे देते हैं अगर आपको जूर्द रहती है medical ground पे तो आपको मिल जाती है लेकिन अगर आप department छोड़के चले जाते हैं तो वही आपके HPL आपके एड़्जस कर लेती है salary वगरे में उसको वापस एड़्जस कर देते हैं अगर आप वापस नहीं आते हैं और आपके उतनी HPL वगरे नहीं बन पाती है तो तो मोटा मोटी आप देखा जाए तो L&D जो के लिव not due है वह आपके HPL के ही जगह दी जाती है मतलब आपको एडवांस में HPL दी जाती है उसको leave not due कहते है L&D leave not due आपको 360 days entire service में आप उसको ले सकते है EL earned leave जिसको बोलते है यह normally आपको जो civil department है उसमें 30 days में मिलती है अगर आप CPO की बात करें तो उसमें आपको यह मिलती है 30 days किसमें CSF में बाकी जितने भी forces है उसमें 60 days रहती है तो यह वैसे नॉर्मली पर मन्त आपको ढ़ाई मतलब 2.5 days के साफ़ से देते हैं लेकिन एडवांस में इसको जन्वरी और 1st of July को इसमें आपको 15 days वह एडवांस में दे देते हैं और in the case of 60 days जिसको मिलती है जिस भी forces के अंदर में उसको यह 30 days एडवांस में दे देते हैं नेक्स्ट आती है आपकी CL casually वह forces में सभी में 15 days ही CL मिलती है civil में यह 8 days CL लेती है CL का benefit यह रहता है कि इसमें जो भी बीच में छुटी आती वो count नहीं होती है और prefix और suffix भी इसमें अपन एड़ करके कर सकते हैं रह को भी इसमें जो रेश्टिक्ट होड़ होता है जो कि 2 हाफ दे लिया है और उसके अगले दिन आप बीमार पड़ गए तो आप वह जो एच पे लिया जो भी और दूसरी चुटी लगा होगे बीमार होने के वज़े से तो वह हाफ से उसके साथ आप एड़ कर सकते हैं वह जो रेगुलर जो आपके लिव से उसके साथ में मतलब उ आपने लिया है और उसके आगया अगर आपने दूसरी चुटी मतलब दूसरी चुटी ने आप अगर बीमार पड़ गए तो आप इसको एड़ कर सकते हैं उसके साथ में मिला सकते हैं अगर आप चाइल्ड करते हैं तो वह वन यर से उपर का होना चाहिए मिस्कारज के लिए भी 45 डेस की मतलब आप लिव मिलती है इसके अंदर में और इसमें एक कंडिशिन यह भी है कि अगर आपका पहला बच्चा ट्वीन वह तो दो बच्चों के लिए आपको मिलेगा यह अगर आपका दूसरा बच्चा हो गया तो आपको फिर तीन बच्चो के लिए सकते हैं वह भी यह पैटन लिए आपको 2 child के लिए मिलती है अगर आप चाहिए अडम्ट करते हैं तो वह उपर उना चाहिए चाइल्ड के लिव सिर्फ लेडिस के लिए रहता है जो कि 730 आपको एंटाए सर्विस में मिलता है इसको कम से कम आपको जब अप्लाई करते हैं आप साल में तीन वार इसको मतलब आप अप्लाई कर सकते हैं मैक्सिम और 15 डेस एड़ ताइम आपको उसको लेना होता है लेकिन जो प्रविशन प्रविशन रहता है उसमें आपको यह नहीं मिलता है लेकिन एक्स्टीम सिच्वेशन में आपको यह मिल भी सकता है चाइल के लिव दो बच्चों के लिए मिलता है बच्चा जब तक 18 years होता जब तक और अगर वो डिसेबल है तो 22 years तक वो चाइल के लिव ले सकते हैं जो नेक्स्ट लिव है EOL Extraordinary लिव यह आप 5 years से ज्यादा इसको नहीं ले सकते हैं यह लिव आपके पास में कोई लिव नहीं होती है लेकिन अगर आपके लिव है फिर भी आप EOL चाहते है तो अप्लाई कर सकते हैं इसके अंदर में आपको कुछ भी salary नहीं मि मिलती है सिर्फ study leave में यह रहता है कि आपको अगर कुछ statement वगर मिल रहा हो तो वह आपके इसमें से डिडेक्ट हो जाता है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था एच्पेल में आपको halfway leave मिलती है एक्टना ओडरी जो leave रहती है यह जो कि आपको उसमें आपको salary वगर कुछ नहीं मिलती है इदाउट salary आपको उसमें रहना पड़ता है दोस्तों इसके बाद में आता है special casual leave यह बहुत तरह की special casual leave इंदी स्वेसे हैं से कि कूछ activities जैसे कि आपकी sports activities होगी आपकी culture activities होगी sports activities में आपकी mountaineering, tracking यह सब जो है उसके लिए election होगए किसी society में meeting के लिए जा रहे हैं तो कुछ concerned societies रहती है उसके लिए हमिलता है और मुलता है इस सब चीज़ मिलता है फैमिली प्लैनिंग के लिए भी मिलता है तो दोस्तों यह अलग लगतर की स्पेशल के लिव और भी मिलती है बहुत सारी रहती है अगर आपको कंसर्ण जानना है कि भी आप स्पोर्ट एक्टिविडियों कौन सी मिलती है तो आप मुझे कमेंट कीजिए मैं आपको बताता हूं कि आपको कितने दिन प्रॉब्लम्स आती है तो वहां पे कुछ लेवल त पाता है तो वहां पे थोड़ी दिक्कत हो जाती है कासकर जो बड़ी सिटी रहती है तो अगर अपने को क्वाटर्स ने मिल पाते हैं तो अपने को काफी दूसरी इसमें ट्रेवल करना पड़ता है तो अगर फेसलिटीज की साब से देखें तो जो लेवल वन रहता आपका तो लेवल वन को टाइपवन रहता है से टाइपoru पर फिसको टाइप्टो क्वाट्र्स मिलते हैं लेवल डायन से लेवल येट्स भीड हॉर्ण। तो लेवल 9 से फिर आपको टाइप 4 मिलता है 11 में कुछ-कुछ जो लेवल 11 रहता है उसमें टाइप जो 4 बढ़ते जाते हैं आपके जो यह टाइप वाले बढ़ते जाते हैं यह टाइप 8 तक जाते हैं दोस्तों फिर अपने बात करते हैं, आपको सरफ एक फिल अप करनी पड़ती है इसमें लिखा रहता है कि आपका बच्च यहां पर पढ़ा है और आपको 27,000 पर चाहिल्ड आपको मिल जाता है अगर आपका पहले चाइल में हो गए हैं तो आपको दो ही मिलेंगे, लेकिन आपको second चाइल हुआ है तो पहले चाहिड प्लश यह दो चाहिढ न तीन चाहिड के लिया कर सकते हैं दोस्तों उसमें यहrá भी रहता है कि आप hostage subsidy भी इसमें divspwar श्केते हैं सकते हैं तो इसमे basis देने करब बहुत पहले जो रहता था कि चंडिशन की वह अभी कंडिशन नहीं तो कि आपको भर देना रहता है अखर आप midnight अगर आप को परकिल ओके प्रॉंठे करो मान लिये जाता है दोस्तों तो उसके बाद में अगर मैं medical की बात करूं तो medical में आपको मैं मोटा मोटा इतना ही बताऊंगा वैसे तो अगर level wise इसमें अलग-अलग facilities वैसे करके दी में लेकिन ज्यादा कुछ अंतर नहीं है कुछ cutting वगर में थोड़ा सा अंतर रहता है तो आप medical के लिए तो अगर आप चाहते हैं कि अलग से वीडियो बनाओ तो वीडियो बनादूंगा क्योंकि इसमें बहुत ही लवास्ट है यह क्योंकि अलग-अलग इंस्ट्रुमेंट हो गए अलग-अलग चीज़ लेकिन बागे सब चीजों में आप नॉर्मली अगर आपन क्या कि जो प्राइव इंपनेंट होस्पिटल से वहां पर आप आप जाकर दिखा सकते हैं जो भी पैसे लगता हूँ अपन रिमबर्स करवा सकते हैं तो आप चाहते हैं कि अगर इसमें अलग-अलग-अलग क्या आप जी जे रहती हों बता दूगा दोस्तों नेक्स्ट है लिव ट्रेवलिंग यह आपको फैसलिटी लगातार जो नियूर्टरी जो उनको आट साल के लिए मिलती है फोर यह किसमें ब्लॉग रहते हैं थ्री इयर्स इसमें जो रहते हैं वह आप होम टाउन ले सकते हैं और वन आल इंडिया इसमें ले सकते हैं आट साल के बाद में फिर टू यह में आपका वन रहता है और टू यह में आपका एक आल इंडिया रहता है तो दोस्तों इसमें क करते हैं NPS में new pension scheme इसमें normally पहले क्या था कि 10% contribution अपना खुद का रहता था 10% government जो थी वो अपने को देती थी लेकर अभी new rule के साब से अभी 14% contribution अभी government की तरफ से आ रहा है अगर आप retire करते हैं 60 years of age मतलब कि आप 60 years of age या इसको extend करके आप 70 years तक भी इसको withdraw कर सकते हैं वो यह ऐसी facilities में दी गई है तो उसमें क्यार होता है कि आपको 60% का cash amount मिल जाता है लंसा amount मिल जाता है 40% के आपको annual annuity लेनी होती है annual annuity बहुत सा तरह की रहती है आपके पास options रहते हैं कि आपको कौनसी annuity लेनी है तो आप उसमें से choose कर सकते हैं लेकिन जो 60% amount आता है इस पे पहले तो tax लगता था लेकिन अभी new rule के साब से अभी इसमें tax free कर दिया गया है अगर आप premature इसमें से निकालते हैं कि पहले बीच में आप इसमें निकाल रहे हैं तो इसमें आपको 80% जो आपका amount रहे करते हैं लेकिन इसमें यह condition है कि आपके 10 years की service में minimum होनी चाहिए तो 25% आप जो अपना contribution का उतना उसमें से आप withdraw कर सकते हैं एक बार में और entire 3 series में मतलब entire series में आप 3 बार यह इसमें कर सकते हैं लेकिन जो आप यह withdraw करेंगे इसमें आपको tax नहीं लगता है इसमें एक नहीं facility यह भी दी गई है कि tire 2 में आप पैसा डालके अपना जो ATC के अंदर में जो amount है उसमें आप उसको add कर सकते हैं ताकि आपको tax benefit मिले कई वर क्या होता है कि अपना जो MPS का खुद का contribution है या LIC का amount है वो 1.5 लाग तक नहीं पहुंच पाता है तो आप tire 2 में और पैसा जमा करक सकते हैं और tax बजा सकते हैं टायर 1 के अंदर में भी आप extra 50,000 डालके अपने limit को बढ़ा सकते हैं जो कि यह लाग के अलावा रहता है तो 50,000 सिर्फ यह मतलब central government employee के लिए यह बाकि जो private में जो NPS वाले कर रखे होते हैं उनके लिए facility नहीं है NPS के अंदर में अलग-अलग schemes हैं तो मतलब default scheme भी आप out कर सकते हैं जिसमे 33% equity लगा रहता है और आप अपनी मर्जी से भी दूसरी equity में भी लगा सकते हैं तो यह equity आप साल में एक वार change कर सकते हैं अगर प्रेफरेंस चेंज करना चाहते हैं तो आपका पास option रहता कि आप साल में एक वार इसको change कर सकते ह मैंने उसमें छोड़ दिये हैं तो दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरू कीजिए बैल आइकन दबाने के बाद में जरू दबाए ताकि जो भी मैं वीडियो बनाओ उसकी सारी notifications आपको मिलते रहें तो फिलाल के लिए जए हिंद